इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे Laptop और Computer में एक ऑप्शन होता है स्टिकी कीज़। तो ये होता क्या है, यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। तो बहुत ही सिंपल तरीका है। इसे देखिए, सबसे पहले आप सेटिंग्स में आके यहाँ पर स्टिकी की सर्च करके यहाँ पर आ जाएं एंड यहाँ पर इसे ऑन कर लें। अब देखिए, बहुत से लोगों को प्रॉब्लम होती है, कोई डिसेबल होता है, हो सकता है उनकी फिंगर्स कम हो, फिंगर्स छोटी हो, तो एक टाइम पे जैसे आपको कंट्रोल और सी कॉपी करने के लिए यूज़ करना पड़ता है, कंट्रोल सी से कॉपी होता है। बट बहुत से लोग होते हैं एक बार में दो बटन नहीं प्रेस कर पाते हैं, उन्हीं की मजबूरी हो सकता हो, तो आप एक एक करके भी उसे कर सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर जैसे मुझे इसे कॉपी करना है, इसे मुझे कॉपी करना है, तो मैं क्या करूँगा, कंट्रोल और ए दबाऊँगा, ठीक है। पहले इसे सेलेक्ट करूँगा, सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल ए दबाना है, ठीक है। तो सिर्फ एक बार मुझे कंट्रोल दबाना है और एक बार ए दबाना है, तो ये सेलेक्ट हो जाएगा। अब कॉपी करने के लिए कंट्रोल सी एक साथ दबाना पड़ता है, तो आपको क्या करना है, पहले एक बार कंट्रोल दबा दें और फिर सी दबा दें, तो ये कॉपी हो जाएगा, ठीक है। अब अगर आपको इसे कट करना है तो कंट्रोल दबाएं और एक्स दबाएं तो ये कट हो जाएगा, और पेस्ट करना है कंट्रोल दबाएं और वी दबाएं तो ये पेस्ट हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। इतना सिंपल सा इसका मतलब होता है और ये बहुत काम की चीज़ है। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।